प्रत्येक देश अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता तथा चरित्र के कारण पहचाना जाता है। भारत जैसा देश अपनी सत्यता, ईमानदारी, अहिंसा, धार्मिकता, नैतिक मूल्यों तथा मानवतावादी गुणों के कारण विश्व में अपना अलग ही स्थान रखता था। किंतु वर्तमान स्थिति में तो भारत अपनी संस्कृति को छोड़कर यहाँ पाश्चात्य सभ्यता को अपना रहा है। वहीं भ्रष्ट आचरण की श्रेणी में वह विश्व का पहला राष्ट्र बन गया है। हमारा राष्ट्रीय चरित्र भ्रष्टाचार का पर्याय बनता जा रहा है। चलो अभी भ्रष्टाचार का अर्थ क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। भ्रष्टाचार दो शब्दों से मिलकर बना है, भ्रष्ट और आचरण, जिसका शाब्दिक अर्थ है आचरण से भ्रष्ट और पतित। ऐसा व्यक्ति जिसका आचार पूरी तरह से बिगड़ गया है, जो न्याय, नीति, सत्य, धर्म तथा सामाजिक, मानवीय, राष्ट्रीय मूल्यों के विरुद्ध कार्य करता है। भारत में भ्रष्टाचार मूर्त और अमूर्त दोनों ही रूप में नजर आता है। यहाँ भ्रष्टाचार की जड़ें इतनी अधिक गहरी है कि शायद ही ऐसा कोई क्षेत्र बचा है जो इससे अछूता रहा है। राजनीति तो भ्रष्टाचार का पर्याय बनता जा गई है। चुनाव जीतने से लेकर मंत्री पद हत्याने तक घोर राजनीतिक भ्रष्टाचार दिखाई पड़ता है। ठेकेदार, इंजीनियर निर्माण कार्य में लाखों करोड़ों का हेरफेर कर रकम टकार जाते हैं। शिक्षा विभाग भी भ्रष्टाचार का केंद्र बनता जा रहा है। एडमिशन से लेकर समस्त प्रकार की शिक्षा प्रक्रिया तथा नौकरी पाने तक, ट्रांसफर से लेकर प्रमोशन तक परले दर्जे का भ्रष्टाचार मिलता है। पुलिस विभाग भ्रष्टाचार कर अपराधियों को संरक्षण देकर अपनी जेबें गर्म कर रहा है। चिकित्सा विभाग में तो भ्रष्टाचार कुछ कम नहीं है। बैंकों से लोन लेना हो, पटवारी से जमीन की नाप खोज करवानी हो, किसी भी प्रकार का प्रमाण पत्र इत्यादि बनवाना हो तो रिश्वत दिए बिना तो काम नहीं होता। खेलों में भी खिलाड़ी के चयन से लेकर पुरस्कार देने तक भ्रष्टाचार देखने को मिलता है। इस तरह सभी प्रकार के पुरस्कार, अवार्ड आदि में भी किसी न किसी हद तक भ्रष्टाचार होता ही रहता है।
सरकारी योजनाएं तो बनती ही है लोगों की भलाई के लिए, किंतु उन योजनाओं में लगाने वाला पैसा जनता तक पहुंचते पहुंचते कौड़ी का रह जाता है। स्वयं राजीव गांधी ने एक बार कहा था, दिल्ली से जनता के लिए विकास के लिए निकला हुआ 100 रुपया का सरकारी पैसा उसके वास्तविक हकदार तक पहुंचते पहुंचते 10 पैसा हो जाता है। चलो अभी भ्रष्टाचार के कुछ कारण के बारे में जानते हैं। उनमें से फर्स्ट में आता है नैतिक मूल्यों में आई भारी गिरावट। सेकंड में आता है भौतिक विलासिता में जीने तथा ऐशो आराम की आदत। थर्ड, झूठे दिखावे व प्रदर्शन के लिए। फोर्थ, झूठी सामाजिक प्रतिष्ठा पाने के लिए। फिफ्थ में आता है धन को ही सर्वस्व समझने के कारण। सिक्स्थ में आता है अधर्म तथा पाप से बिना डरे विमर्श चरित्र के साथ जीने की मानसिकता का होना। सेवेंथ, अधिक परिश्रम किए बिना धनार्जन की चाहत। एट, राष्ट्रभक्ति का अभाव। चलो अभी भ्रष्टाचार को दूर करने के कुछ उपाय के बारे में जानते हैं। भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए उल्लेखित सभी कारणों पर गंभीरतापूर्वक विचार करके उसके अपने आचरण से निकालने का प्रयत्न करना होगा तथा जिन कारणों से भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता है उसको दूर करना होगा। अपने राष्ट्र के हित को सर्वोपरि मानना होगा। व्यक्तिगत स्वार्थ को छोड़कर भौतिक विलासिता से दूर रहना होगा। ईमानदार लोगों की अधिकाधिक नियुक्ति कर उन्हें पुरस्कृत करना होगा। भ्रष्टाचारियों के विरुद्ध कठोर कानून बनाकर उन्हें उचित दंड देना होगा तथा राजनीतिक हस्तक्षेप को पूरी तरह से समाप्त करना होगा। अंत में मैं संजीव इतना ही कह सकता हूँ कि आप और हम मिलकर हमारे इस भारत को एक भ्रष्टाचार मुक्त देश बना सकते हैं।